अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी Mix vegetable masala recipe. तो Mix vegetables masala recipe बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है Kachu और आलू। इन दोनों को बिल्कुल अच्छे तरीके से हमें फ्राई कर लेना है। फ्राई करने के बाद इसे हमें निकाल लेना है। यहाँ मैंने बहुत सारे वेजिटेबल्स लिए हैं, इन सबको छोटे छोटे टुकड़ों में चॉप कर लिया है। आपको वेजिटेबल्स जो पसंद हो आप वो ऐड कर सकते हैं इसमें। सेम वही oil में हमें इसे फ्राई करना है। सारे वेजिटेबल्स को फ्राई करने के बाद हमें इसे निकाल लेना है। तो यहाँ मेरे सारे वेजिटेबल्स बिल्कुल अच्छे तरीके से फ्राई हो चुके हैं। हमें लाइट ही फ्राई करना है, डीप फ्राई नहीं करना है। जिस oil में मैंने वेजिटेबल्स फ्राई किए थे उसी में मैं थोड़ा सा और oil ऐड करूँगी। उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है ½ टीस्पून ajwain और दो सूखे लाल मिर्च। इन सबको अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है। उसके बाद हमें इसमें दो medium size के प्याज और आठ से दस लहसुन की कलियाँ मैंने मिक्सर ग्राइंड में ग्राइंड कर लिया था, उसे भी हमें इसमें ऐड कर देना है। अब हम यहाँ मसाला ऐड करेंगे। मसाले में हमें ऐड करना है वन टेबलस्पून jeera powder, one tablespoon dhaniya powder, half teaspoon black pepper powder, one tablespoon haldi powder और ये one tablespoon red chilli powder. इन सबको ऐड करने के बाद हमें बिल्कुल अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लेना है। उसके बाद हमें इसमें सॉल्ट ऐड करना है। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही ऐड करें और half teaspoon chilli flakes add करें। Chilli flakes आप स्किप भी कर सकते हैं। मैं यहाँ चार छोटे छोटे अमड़े ली हूँ। अमड़े ये मार्केट में ईज़िली मिल जाते हैं। इसे हमें छोटे छोटे टुकड़ों में चॉप कर लेना है इस तरीके से और इसे बिल्कुल अच्छे तरीके से वॉश कर लेना है। अमड़े को मैंने यहाँ चार टुकड़ों में कट किया है। आप चाहे तो इसे दो टुकड़ों में भी कट कर सकते हैं। मसाले को हमें पाँच से सात मिनट तक बिल्कुल अच्छे तरीके से भून लेना है। मसाला अगर हमारा कच्चा रहेगा तो सब्ज़ी हमारा बिल्कुल टेस्टी नहीं होगा, तो आप ध्यान रखें मसाला हमारा कच्चा नहीं रहना चाहिए। इसके बाद हमें इसमें सारे वेजिटेबल्स को ऐड कर देना है और जो अमड़ा मैंने काटा था उसको भी हमें इसी वक्त ऐड कर देना है। बिल्कुल अच्छे तरीके से इन सबको हमें मिक्स कर लेना है। इसके बाद हमें ऊपर से वन टेबलस्पून dhaniya powder ऐड करना है। Dhaniya powder ऐड करने के बाद हमें इसे बिल्कुल अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। उसके बाद हमें इसे कुकर में ट्रांसफ़र कर देना है। कुकर में मैं इसलिए ट्रांसफ़र कर रही हूँ गाइस, सब्ज़ी हमारी बिल्कुल अच्छे तरीके से गल जाए। कुकर में मीडियम फ्लेम पे हमें चार से पाँच सीटी करवा लेना है। उसके बाद फाइव मिनट्स तक हमें इसे स्लो फ्लेम में पका लेना है। पकाने के बाद हमें इसे खोल के चेक करना है। उसके बाद हमारा वेजिटेबल्स बिल्कुल अच्छे तरीके से गल चुके हैं। हमें इसे चार से पाँच मिनट तक बिल्कुल अच्छे तरीके से एकदम भून लेना है। तो Mix vegetable masala recipe बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है गाइस। मेरी इस रेसिपी को आप लोग अपने घरों में ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।